जय Hind friends, welcome to my channel. आज हम बात करेंगे what are the reasons of failure in SSB. ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इंपॉर्टेंट अब बताता हूँ मैं क्यों इंपॉर्टेंट, पहले लिख लूँ एक बार। What are the reasons of, so what are the reasons of fail, fail in SSB, ठीक है, या फेलियर कर दो इसको आप, फेलियर इन एसएसबी। ओके, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखिए आप लोगों ने सक्सेस स्टोरी सुनी है, हर बंदे अपने सक्सेस स्टोरी को बताते हैं, कोई फेलियर की स्टोरी नहीं बताता। जो स्टोरीज आती है हमारे सक्सेस होने के बाद स्टोरी आती है, जो फेलियर की स्टोरी बताता है वहाँ से आपको चीज़ें पता चलती हैं कि भाई फेलियर होता क्यों है हमारा। ठीक है, तो, अ, मैं स्टार्ट करता हूँ कि, अ, एसएसबी में फेलियर क्यों होता है हमारा। तो जैसा कि हम जानते हैं कि एसएसबी में तीन पार्ट होते हैं, मैं पहले भी वीडियोस में बता चुका हूँ कि इसके तीन पार्ट होते हैं। फर्स्ट पार्ट होता है आपका साइकोलॉजी का, सेकंड पार्ट होता है जीटीओ का, और थर्ड पार्ट होता है इंटरव्यू ऑफिसर का। ठीक है, तो ये फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया और ये थर्ड पार्ट हो गया। ठीक है, तीन पार्ट्स होते हैं इसके, तीन पार्ट्स में एसएसबी डिवाइडेड है। ओके, तो अभी हर एक पार्ट का मैं आपको बताता हूँ चीज़ें होती क्या हैं। पहली बात एक तो होती है लैक ऑफ प्रैक्टिस। ठीक है, यहाँ चाहिए आपको प्रैक्टिस, जो साइकोलॉजी वाला पोर्शन है, ये साइकोलॉजी वाले पोर्शन में आपको चाहिए प्रैक्टिस। अगर आपकी प्रैक्टिस नहीं है तो आप कर नहीं पाओगे चीज़ों को। तो मैं यही बोलूँगा आपको, लगातार आप प्रैक्टिस करो चीज़ों की, बिकॉज पिक्चर्स वही आने हैं, पिक्चर्स घूम फिर के वही आते हैं, एक दो पिक्चर्स अलग हो सकते हैं, बट आप प्रैक्टिस करोगे आपकी थॉट प्रोसेस क्लियर होगी, आपकी लिखने की स्पीड बरकरार रहेगी, इससे आपका कोई पिक्चर छूटेगा नहीं जो टाइम मिलता है उसके अंदर। ठीक है, यहाँ पे हो गया आपके टैट, टैट को प्रैक्टिस करो। यहाँ आपके पास वैट है, वैट को प्रैक्टिस करो, टाइम दे के पूरा टाइमिंग के साथ प्रैक्टिस करो इनको आप। इसके बाद होगी आपकी S R T, S R T के ऊपर लगे रहो भरपूर जोरों शोर से, एस आर टी को भी ड्रॉप मत करो। उसके बाद होगी आपकी एस डी। तो ये जो एस डी वाला पोर्शन तो फिक्स है, इसको तो आप लिख के याद कर लो यार एक बार अच्छे से एस डी लिख के। ठीक है, इसके बाद चलो, तो ये हो गया आपके प्रैक्टिस। आपकी प्रैक्टिस नहीं होती इसलिए यहाँ फेलियर होते हो। उसके बाद यहाँ और फेलियर के क्या कारण है, यहाँ और आदमी क्यों फेल होता है, यहाँ पे, यहाँ पे फेलियर के और क्या कारण है, यहाँ के फेलियर के कारण और बताता हूँ मैं। आप अपनी पर्सनैलिटी से हट के चीज़ें करते हो, आप पिक्चर दिखाया जाता है जब आपको, तो वहाँ पे भाई अगर एक आदमी गन लेके खड़ा और सामने से दो बंदे आ रहे हैं तो भाई आप, आप क्या करोगे, जेन्युइनली आप क्या करोगे। ठीक है, हम्म, गन वाला आदमी के पास भाई गन है, वो लुटेरा हो सकता है। अगर आप अपने फादर के साथ जा रहे हो सिंपली आप उसको अपनी चीज़ें दोगे और आगे बढ़ जाओगे। बट वहाँ लोग क्या बोलते हैं, नहीं मैं फाइट करूँ, नहीं होता भाई, रियल लाइफ में फाइट होती ही नहीं है। आप कहाँ से फाइट कर लोगे, नहीं करते लोग फाइट भाई, आप गुंडे थोड़ी हो।
तो इन सब चीज़ों को थोड़ा ध्यान रखो यार। अगर हाँ भाई अब गुंडे हो तो कर सकते हो फाइट, अगर आपके अंदर वो नेचर में है तो आप कर सकते हो। मैं इसके लिए नहीं बोलूँगा भाई कि फ़ाइट नहीं करना वहाँ पे, बट पिक्चर के हिसाब से आप स्टोरी बनाओ और स्टोरी उस हिसाब से लिखो। ऐसा मत लिखो कि यार आप वो चीज़ हो ही नहीं सकता ओरिजिनली और आप वहाँ लिखते जा रहे हो, ठीक है। इसको एक साइड से ब्लफ भी कह सकते हैं हम, ठीक है। वैट में क्या होता है, वैट में भाई आपके पास टाइम ही नहीं बचता, वैट में टाइम ख़त्म हो जाता है क्योंकि अगला वर्ड आ जाता है पंद्रह सेकंड के अंदर। तो इसको मैं यही कहूँगा, एसएसबी क्रैक के ऊपर 500 वर्ड दिए गए हैं, उन सारे वर्ड्स को लिख लो, लिख के एक नहीं चार से पाँच बार उन हर एक वैट का प्रैक्टिस कर लो। बार बार यही चीज़ बता रहा हूँ, आगे भी यही बताऊँगा बिकॉज इसका सॉल्यूशन ही यही है। आपकी ईजिली आपके वैट क्लियर हो जाएंगे वहाँ पे। एसआरटी का भी सेम है, एसआरटी के भी वहाँ पे बुकलेट्स पड़े हुए हैं एसएसबी क्रैक के साइड पे, वहाँ से आप डाउनलोड करो और प्रैक्टिस करो, लिख के प्रैक्टिस करो, देखो मत उसको, सिर्फ पढ़ने से नहीं होगा, लिखना पड़ेगा भाई। अगर आपने करना है तो लिखना पड़ेगा उसको, लिख के प्रैक्टिस करना है आपने एसआरटी। और बहुत टाइम है आपके पास, अगर आप एक महीना पहले से भी इन सब चीज़ों की प्रैक्टिस करते हो, अगर आप एक जेन्युइन और एक अच्छे इंसान हो तो आपके लिए एसएसबी क्रैक करना कोई बड़ी बात नहीं है। बट हाँ, प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट है। आप सोचो कि डायरेक्ट उस दिन जाके वहाँ बैठ के आप लिख के आ जाओगे, वो हो ही नहीं सकता। वहाँ बैठ के आप लिख ही नहीं सकते, होगा ही नहीं पूरा आपसे, छूटेंगे। छूटने का रीज़न फिर वो अपने हिसाब से कंसिडर करेगा जैसा आप लिखते जाओगे वहाँ पर, ठीक है। तो वैट हो गई। एसडी आपकी ऑलरेडी डन होनी चाहिए। एसडी में अगर आपको टाइम मिल भी जाता है, इन केस आपको जो टाइम मिलता है उसमें टाइम जब स्पेयर होता है आपके पास, तो स्पेयर टाइम को आप कहाँ यूज़ कर सकते हो? अगर यहाँ पे कोई आपकी वैट छूटी पड़ी, यहाँ कोई टैट हाफ किया आपने, तो आप वहाँ उसको इस्तेमाल कर सकते हो। तो ठीक है, वहाँ पे इस्तेमाल करना है इसको। यहाँ पे एक आपको ब्लैंक स्टोरी मिलती है टैट के दौरान, इस ब्लैंक स्टोरी का पूरा फ़ायदा लो, पहले से प्रैक्टिस करे रखो यार। ब्लैंक में अपने दिल की बात लिख सकते हो, मन की बात, अच्छी बात लिखनी है वहाँ पे। बट हाँ, जो आपके नेचर में हो वैसी अच्छी बात लिखना, कुछ ऐसी नहीं लिखना कि जो आपके नेचर में हो ही नहीं, आप लिख के आ जाओ वहाँ पे, ठीक है। तो ये हो गई आपकी साइक वाला पोर्शन। उसके बाद चलते हैं हम जीटीओ के अंदर, ठीक है। जीटीओ को मैं दोबारा से यहाँ सेकंड लिख देता हूँ। सेकंड पोर्शन होता है हमारा जीटीओ। तो जीटीओ में भाई क्या क्या होती है? जीटीओ में होता है लेक्चरेट, यहाँ होती है भाई नॉलेज का काम, ठीक है। यहाँ नॉलेज आपकी देखी जाती है, यहाँ नॉलेज चाहिए भाई। किस लिए नॉलेज चाहिए? लेक्चरेट देने के लिए नॉलेज चाहिए। लेक्चरेट के बाद आपको जीडी के लिए आपका दिमाग खुला होना चाहिए। जीडी के लिए ग्रुप डिस्कशन में आप क्या बोल रहे हो, ठीक है, ज़बान पे काबू और सही चीज़ बोलनी है भाई जीडी में, ठीक है। इसके बाद आपकी जो जीपी होती है उसके लिए भी दिमाग चाहिए, जीपी में दिमाग खुला होना चाहिए। लेक्चरेट आपका नॉलेज से चलेगा, जीडी भी आपका नॉलेज पे ही चलेगा। जीपी में दिमाग खुला होना चाहिए, नॉलेज होना चाहिए, देश दुनिया जहान का पता होना चाहिए, ठीक है।
अगर वहाँ पे बैरिकेड है तो आपको क्या मिलेगा वहाँ पे भाई? वहाँ पे आपको वो धक्के मारने वाली गाड़ी मिल सकती है वहाँ पे, तो उसका इस्तेमाल करना है। जहाँ रेलवे ट्रैक वाला बैरिकेड्स होता है वहाँ रखते हैं ना यार रिपेयर करने के लिए, उन सब चीज़ का थोड़ा सा दिमाग में इस्तेमाल रखना है। आपको अगर बोलता है भाई डैम के ऊपर अटैक हुआ है तो आपको दिमाग खुली रखनी है ना, डैम के पास आपको क्या मिलेगा, आपको सी एस एफ मिलेगी, ठीक है, सी एस एफ से हेल्प लेना है, लेके काम करना है, ठीक है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये दिमाग खोलना, और ये कहाँ से पता चलती हैं, बुक्स पढ़ोगे तब पता चलेगा भाई। कोई भी बुक पढ़ो, बट बुक पढ़ो, किस बुक में आपको क्या नॉलेज मिल जाएगा आपको भी नहीं पता है। जीडी के लिए क्या है, न्यूज़ देखते रहो जीडी के लिए, और लेक्चरर के लिए भी भाई बुक पढ़ो, नॉलेज जो आपकी चीज़ें हैं वही सारी चीज़ घूम फिर के आती हैं वहाँ पे। जो भी आपने बचपन से लेके अपने ग्रेजुएशन तक पढ़ा है या ट्वेल्थ तक पढ़ा है, वही सारी चीज़ें घूम फिर के आती हैं। बहुत बार तो गंगा के ऊपर बोलता है भाई अब लेक्चरर दे दो गंगा दी होली रिवर, कुछ बार आ जाता है आर्मी के ऊपर दे दो, आर्मी वालों के लिए बता रहा हूँ, नॉर्मल डिफेंस एंट्रीज में होता है ऐसा कई बार, ठीक है। पीटीएन गेम्स के ऊपर आ जाता है। ये कितनी सिंपल टॉपिक्स हैं, इनको बस एक बार आप प्रैक्टिस करना है। इसको प्रैक्टिस कैसे करना है, इसको आप मिरर के सामने खड़े होकर प्रैक्टिस करो इसको, ठीक है। मिरर का यूज़ किस दिन होगा, सिर्फ चेहरे देखने के लिए मिरर नहीं है, पर्सनैलिटी इंप्रूव करने के लिए भी मिरर है। और अगर दूसरे फेज़ में लेके चले तो भाई मिरर में हम पर्सनैलिटी इंप्रूव करते हैं, चेहरा देख के, चाहे हेयर स्टाइल देख के, सारी आपकी पर्सनैलिटी का पार्ट है। तो आप अगर वहाँ कंस्टेंट बोलोगे तो आपको जो हेसिटेशन है, जो स्टेज फेयर है, सारी चीज़ें निकल जाएंगी, ठीक है। इसके बाद आता है जीटीओ में आपका जो ग्राउंड के अंदर होते हैं ग्राउंड टास्क, ठीक है। तो ग्राउंड टास्क लिख देता हूँ यहाँ पे, ग्राउंड टास्क समझ लेना। ग्राउंड टास्क के लिए भी आपका दिमाग एक्टिव होना चाहिए, खुला होना चाहिए। दिमाग खुलेगा बुक्स पढ़ने से, नई नई चीज़ों के बारे में जानने से दिमाग एक्टिव होता है, ठीक है। तो इसके लिए लग जाओ आज से, बुक्स को पढ़ना शुरू कर दो। कोई भी नॉवल उठा लो, कोई भी नॉवल पढ़ लो, फ्रिक्शन पढ़ लो, नॉन फ्रिक्शन पढ़ लो, जो आपको अच्छा लगे पढ़ो, दिमाग खुलेगा, ठीक है। बाद में कि जी के वीडियोज़ अपलोडेड हैं यहाँ यूट्यूब के ऊपर, वहाँ से जी के वीडियोज़ देखो। कुछ मेरे से जी में हेल्प चाहिए तो मैं बता दूंगा। लीवर का जो इस्तेमाल होता है, लीवर का ही पूरा काम है वहाँ पे। आप कितना वेट रखोगे तो कौन सी बल्ली कौन सी फट्टी से आगे बढ़ोगे, आपने कहाँ पे अपने नॉट्स बांधने अपने रोप से, वो सारी चीज़ों का इस्तेमाल है। कोई ज़्यादा बड़ा हार्ड एंड फास्ट रूल है ही नहीं, ठीक है। इसके बाद चलते हैं हम आपका इंटरव्यू के ऊपर। इंटरव्यू हो गया हमारा थर्ड, ठीक है, इंटरव्यू हो गया हमारा थर्ड वन। अभी इंटरव्यू का क्या सीन है भाई, इंटरव्यू का सीन आपको बताता हूँ मैं। इंटरव्यू में आपके नॉलेज भी चाहिए, ओके, नॉलेज नहीं रहेगा तो इंटरव्यू नहीं होगा भाई। इंटरव्यू के साथ नॉलेज और आपका इंस्टेंट रिएक्शन भी यहाँ काम करता है, ठीक है। और एक चीज़ बता रहा हूँ मैं, फेलियर में बहुत बार क्या होता है पता है, हमें बहुत सारी चीज़ें आती रहती हैं जीडी के दौरान, बट हम क्या करते हैं, डिले करते हैं, अपना रिएक्शन इंस्टेंट नहीं देते, कोई और बाजी मार ले जाता है उसकी जगह पे, हमारा नंबर क्या पड़ता ही नहीं है, कोई और बोल जाता है टॉपिक। तो यार डिले मत करो, जो दिल में आ रहा है भाई खुले बोलना है और उसको सोचना नहीं है गलत है सही है।
ठीक है। अभी ये गलत और सही का आपको एहसास कब होगा, जब आप ऑलरेडी किताब पढ़ रखे होगे, आप प्रैक्टिस कर रखे होगे, तो आपको पता रहेगा भाई गलत सही क्या होता है क्या नहीं होता, तो आपके माइंड में ऑलरेडी सही चीज़ ही बाहर आएगी, ठीक है। तो अपना टाइम अच्छे चीज़ों में बिताना है, हेल्प करना है सबका, सबके साथ लगे रहना है, न्यूज़ देखना है, सब कुछ लाइफ में चलाना है धीरे धीरे। ऐसा नहीं कि एक साथ ही कर लेना, इंच इंच करके बढ़ना लाइफ में। पर डे थोड़ा थोड़ा इंच बढ़ोगे तो एक दिन आप माइल्स कवर कर लोगे, आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब आपने माइल्स को कवर कर लिया है, ठीक है। और पहले भी मैं बता रखा हूँ, अंग्रेजी का कोई मतलब नहीं है, इंटरव्यू में सोचना नहीं कि अंग्रेजी बोलोगे तो ही आप सिलेक्ट हो गए। अगर ऐसा होता तो वो वहाँ इंग्लिश ऑनर्स का ही लिखा होता नाम कि भाई इंग्लिश ऑनर्स चाहिए हमें, ठीक है। अब ये नहीं बोलते कि भाई आप बीए पढ़े हो, बीकॉम पढ़े हो, बीएससी पढ़े हो, आ जाओ। वहाँ सीधा लिखा होता बीए इंग्लिश ऑनर्स, ठीक है, अगर उनको इंग्लिश ऑनर्स चाहिए होता तो। चलिए, इसके बाद नॉलेज हो गया, इंस्टेंट रिएक्शन हो गया। यहाँ पे भाई झूठ नहीं बोलना, क्योंकि वो गाना सुना ना, झूठ बोले कौआ काटे, जिसने झूठ बोला उसको जीटीओ काटे, ठीक है। सॉरी गलत बोल दिया डायलॉग मैंने, उसको जीटीओ नहीं, उसको इंटरव्यू ऑफिसर काटे। तो यहाँ झूठ तो बोलना ही नहीं, कोई ब्लफ नहीं मानना यहाँ पे, ब्लफ का कोई रोल नहीं है यहाँ पे। ब्लफ मतलब क्रॉस है भाई, सीधी बात है, जो नहीं पता वो नहीं पता, ठीक है, इसके बारे में पढ़ लूँगा, यही बताना उनको। बिकॉज क्या होता है कि और जो चीज़ वहाँ आपने आपने बोला मैं इसको पढ़ लूँगा, उसको पक्का के पढ़ना। बहुत बार आपका जब कॉन्फ्रेंस डे होता है तो कॉन्फ्रेंस डे में वही सवाल घूम के आया जाता है जो आपको यहाँ पूछा गया था इंटरव्यू के दौरान, फिर वही चीज़ें वो पूछ लेते हैं दोबारा, तो उसको पक्का देख लेना। न्यूज़ पढ़ोगे, न्यूज़ देखोगे, वहाँ बहुत बार न्यूज़ से रिलेटेड क्वेश्चन पूछते हैं हमारे जनरल नॉलेज के लिए, ठीक है। और आपके भाई डे टू डे लाइफ से सारे क्वेश्चंस आते हैं, मैंने इसके ऊपर क्वेश्चंस भी डाले हुए हैं, सर्विंग के लिए क्या है और नॉन सर्विंग के लिए, या ट्वेंटी रैपिड फायर क्वेश्चंस करके मैंने एक लेटेस्ट वीडियो अपलोड किया था, तो आप वो भी देख सकते हो वहाँ से। ये सारी चीज़ें देखने से क्या है, पूरा क्लियर हो जाएगा आपका, जो भी मन में डाउट्स हैं वो सारे डाउट्स ऑलमोस्ट निकल जाएंगे। अगर आपको लगता है कि मैं कुछ और आपको बताऊं तो कमेंट सेक्शन में पक्का आके लिखना है उसको, क्योंकि जब तक बच्चा रोता नहीं मम्मी उसको दूध नहीं पिलाती यार। तो अगर आपको लगता है कि भाई आप मेरे से कुछ ले सकते हो तो पक्का आके कमेंट सेक्शन में लिखो, मैं पक्का उसके लिए काम करूँगा यार, ठीक है। तो यहाँ पे होगी आपकी नॉलेज और इंस्टेंट रिएक्शन का पूरा काम है इंटरव्यू के दौरान। ब्लफ नहीं मानना, झूठ बोलना नहीं है, जो बात सही है भाई सही है। आपने अगर एक साल ड्रॉप किया तो बताओ भाई एक साल ड्रॉप किया आपने क्यों किया, उसका रीज़न देना आपने। इसके लिए ऑलरेडी तैयार होके जाना है कि भाई मेरा एक साल ड्रॉप था तो था क्यों। और मैं यही बोलूँगा, अगर आप कोई इंस्ट्रूमेंट वगैरह सीख सकते हो तो पक्का सीखो, आपके लाइफ की पर्सनैलिटी को भी इंप्रूव करेगा और एसएसबी में भी आपको थोड़ा सा मदद दे सकता है कि हाँ भाई बंदा अपना टाइम निकाल रहा है, कुछ नई चीज़ें भी सीख रहा है। जैसे कि मैं पहले भी बताया अपने एक पी पी एन डी टी वाले वीडियो के दौरान मैंने इस बात को डिस्कस किया है। अगर आप कोई एक्टिविटी बढ़ा सकते हो तो बढ़ा सकते हो यार। मेरे को भी कोई इंस्ट्रूमेंट वगैरह नहीं आते थे, मैं भी धीरे धीरे क्या मैं खुद से यूट्यूब देख के माउथ ऑर्गन बजाना सीखा, हारमोनिका, ठीक है। कोई बड़ा टफ नहीं, छोटा सा इंस्ट्रूमेंट है, जब भी चाहो तब कैरी करो लेके चल दो यार, ठीक है। तो आप आप भी अपने लाइफ में कुछ नई चीज़ें कर सकते हो।
उससे आपको भी मज़ा आएगा यार कि हाँ ठीक है भाई लाइफ में कुछ कर रहा हूँ, मैंने आज कुछ नया चीज़ सीखा। धीरे धीरे इंटरेस्ट बढ़ती जाती है चीज़ों की। वैसे ही सेम बुक्स की बात है, बुक्स पढ़ो तो और मज़ा आएगा कि आपको लगे भाई हाँ नया बुक पढ़ा। स्टोरी में बहुत सारी जोर होती है यार, आपके वोकेबलरीज, आपके ग्रामर, आपकी धीरे धीरे आपको पता नहीं चलेगा कि आपकी इंग्लिश कब इम्प्रूव हो गई काम करते करते। ये एक दिन का प्रोसेस नहीं है, ये थोड़ा थोड़ा प्रोसेस। जैसे मैं पहले बोला इंच इंच पढ़ो भाई, एक दिन अपने आप माइल कवर कर लो, आपको पता भी नहीं चलेगा कब आप माइल्स पे पहुँचे। बट हाँ पर डे इंच बढ़ना है, इंच बढ़ना बड़ी बात नहीं, बट हाँ एक दिन में माइल बढ़ना बड़ी बात होती है। एक माइल आप चल के आओगे तो थक सकते हो, बट हाँ एक एक इंच चल रहे हो तो धीरे धीरे आदत में शामिल हो जाए तो अपने आप माइल की तरफ पहुँच जाओगे आप, ठीक है। तो इसलिए ब्लफिंग यहाँ करना नहीं, जो जेन्युइन वो देना है और पीआईक्यू को पक्का भरना है, वो भी आपके प्रैक्टिस का पार्ट है। तो ये सारे जो रीजंस मैंने लिखे हैं यहाँ पे, नॉलेज की कमी होना, इंस्टेंट रिएक्शन नहीं होना, आपका ब्लफिंग करना, यहाँ पे आपको नॉलेज के बारे में पता ही नहीं है, नॉलेज में है क्या, सब कुछ नॉलेज के ऊपर ही काम है बेसिकली। यहाँ का नॉलेज के बारे में नहीं है, आपके दिमाग में काम करता ही नहीं है। रीजनिंग एक चीज़ है, हमें रीजनिंग करने के लिए लोग कहते हैं, क्यों? रीजनिंग हमारे दिमाग की फ्रिक्वेंसी बढ़ती है। रीजनिंग करोगे तो दिमाग की फ्रिक्वेंसी हाई रहेगी, जब दिमाग की फ्रिक्वेंसी हाई रहेगी तो कोई भी चीज़ आपके सामने आता है तो आप उसका सॉल्यूशन ढूंढ लेते हो। जीटीओ क्या है, जीटीओ आपको सारे प्रॉब्लम्स में डालता है, ठीक है। आपको हर जो टास्क होते हैं इसके ग्राउंड के, ग्राउंड में बस ये प्रॉब्लम्स ही बताएगा, सॉल्यूशन आपको ढूंढना है। तो आपकी अगर फ्रिक्वेंसी हाई रहेगी तो अपने आप सारा काम कर लोगे। तो ये सारे थे जो एक काफ़ी बड़े रीज़न होते हैं एसएसबी फेल करने के। तो मैं यही आप लोगों से कोशिश या उम्मीद कर सकता हूँ कि आप ऐसी गलतियाँ ना करें और एसएसबी रिकमेंड हो, और पक्का इस वीडियो पे आके आप कमेंट करोगे हाँ सर हमने कुछ वहाँ से सीखा था और अब की बार हम रिकमेंड हो गए हैं। तो ये सारी चीज़ों का ध्यान रखना और अपनी जो भी अपकमिंग आपकी एसएसबी आने वाली है पक्का एक बार कोशिश करना ये चीज़ करके देखो, ठीक है। जब इतने बार नहीं हुआ तो हार किस लिए मारना है। सत्रह बार में तो पृथ्वीराज चौहान को भी बंदे ने हरा दिया था भाई, तो भाई एसएसबी कौन सी बड़ी बात है। तो इसलिए कभी तो दिल छोटा करना नहीं, हर चीज़ से सीखना हमने। और रॉबर्ट ब्रूस वाली कहानी तो सुनी होगी, मकड़ी वाली, मकड़ी बार बार लास्ट में चढ़ी गई मकड़ी, ठीक है। तो ऐसा कुछ है ही नहीं यार, मकड़ी चढ़ जाती है तो हम तो इंसान है यार, ठीक है। तो कभी दिल तो छोटा करना नहीं, नहीं हुआ तो नहीं हुआ, लाइफ में कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी आपका इंतज़ार कर रही होगी। तो एसएसबी से तो कभी परेशान होना ही कि एसएसबी रिकमेंड नहीं हुई दुनिया जहान लुट गई, कुछ नहीं लुटता यार, ठीक है। अपने मोराल को हाई रखना और चक्के काम करना एकदम जोर लगा के, किसी का सुनना नहीं है, बस फोकस अपने चीज़ पर रखना, बस फोकस। ये फोकस वर्ड अगर दिमाग में बैठा रहा और फोकस करते रहना तो कोई दिक्कत नहीं है। जब लोग अच्छे कोई काम करते हैं ना, उनको रोकने वाली बहुत सारी चीज़ें आती हैं, बट वही फोकस आपका फोकस रहेगा, फोकस रहेगा तो अपने आप निकल जाओगे आप, कोई रोकने वाला नहीं है। तो अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो please do like and subscribe my channel, और कमेंट सेक्शन में पक्का आके कमेंट करो यार, कोई नया वीडियो चाहिए तो बताओ, उसके ऊपर मैं पूरी कोशिश करूँगा कि पक्का आपको जल्द से जल्द उसके ऊपर मैं वीडियो दूँ। और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर और लाइक करो यार, थोड़ा चैनल को ग्रो करने में हेल्प भी करो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो please do like subscribe my channel. जय हिंद।